साथ तारिख को फैजाबाद जा रहे हैं रुदोली में समझे ना फैजाबाद अलग है साथ तारिख को फैजाबाद जा रहे हैं रुदोली में असदुद्दीन ओएसी जिस फैजाबाद की बात कर रहे हैं उस फैजाबाद का नाम अब अयोध्या है योगी सरकार ने नवंबर 2018 में ही फैजाबाद जिले का नाम बदल कर अयोध्या कर दिया था इस लिहाद से इस बार O.S.C. की चुनाव यात्रा अयोध्या से शुरू हो रही है लेकिन O.S.C. अयोध्या का नाम लेने से बच्चते नज़र आए साथ साथ तारिको फैजाबाद जा रहे है रदोली में समझे ना फैजाबाद अलग है साथ तारिको फैजाबाद जा रहे है रदोली में आठ को सुल्तानपूर है नो को बारा बंकी है तो अभी तो शुरुवात है बहुत जगा जाएंगे यूपी में बुरी बात क्या है? चुनाव आ रहा है पार्टी को मजबूत करना है जनता से मुलाःत करना है जनता के खरीब जाना है जनता को और काणफरेंस दिलाना है हमारे पार्टी के केडर को और मजबूत करना है और विधानसभा के चुनाओं में अच्छी तरह लड़के हमारे पार्टी के कैंडिडेट्स को विधायक मनाकर उत्तरप्रदेश विधानसभा में बिजाना है और योगी हुकूमत को हराना है OEC कह रहे हैं योगी की हुकूमत को हटाने का एलान कर चुके OEC ये भूल गए कि वो जिस फैजाबाद की बात कर रहे हैं वो बीते वर्षों की बात हो गई है U.P. विधानसभा चुनाओ का वक्त जैसे जैसे नस्दीक आ रहा है वैसे ही सूबे में सियासत की सरगर्मिया तेज हो रही है इस बार 7 सितंबर को अपने 3 दिवसीय U.P. दौरे की शुरवात यहीं से करेंगे O.S.C. रुदोली कजबे में उस वंचित सोशित सम्मेलन को संबोधित करेंगे उसके बाद 8 सितंबर को O.S.C. का सुल्तानपुर में कारिक्रम होगा और फिर 9 नवंबर को 12 बंकी जाने का प्रोग्राम रहेगा 2020 के बिहार विधान सबाच चुनाव में AIM ने 5 सीटे जीती थी बंगाल विधान सबाच चुनाव में असब दुद्दीन O.S.C. की पार्टी का प्रदर्शन अच्छा नहीं रहा लेकिन अब U.P. विधान सबाच चुनाव को लेकर उनकी उमीदे परवान चल रही है O.S.C. कह चुके हैं कि इस बार अखलेश यादव का MY समी करन नहीं चलेगा M का मतलब मुसलिम और Y का मतलब यादव से है O.S.C. बार-बार कह रहे हैं कि इस बार U.P. में A to Z समी करन चलेगा पिछले 30 सालों से अयोध्या और राम मंदेर बीजेपी की राजनीती का केंद रहे हैं योगी आदितनात अक्सर राम लिला के दर्शन के लिए जाते रहते हैं वही इस बार तो B.S.P. महासचेव सतीश चंद्र में श्रभी ब्राम हर समेलन शुरू करने से पहले अयोध्या पहुँच गए ऐसा लगता है कि इस बार सभी राजनेतिक पार्टियों की चुनावी वैतनरी भगवान राम ही पार लगाएंगे